हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Adhyan Adda पे मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं पॉलिटिकल साइंस का objective question answer. Chapter one complete हो चुका है और आज जो हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर टू का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इस चैप्टर का नाम है एक दल के प्रभुत्व का दौर। जितने भी सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर हैं, मैंने पूरी कोशिश की है कि वो सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको एक ही वीडियो में दे दूं। इसके लिए आप अलग से मेहनत ना करना पड़े, अलग से आपको नोट्स ना बनाना, अलग से नोट्स खोजना ना पड़े, अलग से किताबें ना पढ़नी पड़े, अलग से कोई और वीडियो ना देखना पड़े। मैं कोशिश किया हूँ, मैंने पूरा का पूरा जो वीडियो है सारा वीडियो इस सेशन में आपको मिल जाएगा। 2024 के बोर्ड एग्जाम, जो भी स्टूडेंट 2024 का बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए यह सेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। मैं बार-बार कहता हूँ, सिर्फ कंडीशन इतनी है कि उनका माध्यम जो है हिंदी होना चाहिए। और तीन चार बोर्ड का मैं बार-बार जिक्र करता हूँ, एक तो बिहार बोर्ड का, दूसरा झारखंड बोर्ड का, तीसरा उत्तराखंड बोर्ड का और चौथा राजस्थान बोर्ड का। इन बोर्ड के क्वेश्चंस जो है ना आपस में कॉमन है। इनके अलावा और भी स्टेट बोर्ड के बच्चे होंगे जो सेशन देखेंगे, जिनको ऐसा प्रतीत होगा, ऐसा लगेगा कि उनका जो है बोर्ड, बोर्ड एनसीईआरटी को फॉलो कर रहा है, तो उन सभी के लिए सेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं बार-बार कहता हूँ, मैं सिर्फ एनसीईआरटी को फॉलो करता हूँ, ठीक है, एनसीईआरटी के पैटर्न को, को फॉलो करता हूँ, उसका जो सिलेबस है वही मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ। तो इसका जो है पीडीएफ, एक चीज़ और, इसका जो पीडीएफ है आपको मिल जाएगा सेशन के अंत में। सेशन देखने के बाद मैं टेलीग्राम ग्रुप पे अपलोड कर दूंगा। टेलीग्राम का ग्रुप का लिंक जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। हालांकि अगर आप सर्च करेंगे टेलीग्राम में जाकर के Adhyan Adda, Adhyan Adda search करेंगे तो आपको मिल जाएगा। कल रक्षाबंधन थी, इसीलिए कल जो है क्लास नहीं हो पाई और जाहिर सी बात है बहुत जगह छुट्टियां रही होंगी। तो आज की क्लास जो है, आज जो होने वाला है, आज वैसे तो आज, अ, ज्योग्राफी होनी चाहिए थी, बट आज ज्योग्राफी ना होकर आज हम लोग पॉलिटी पढ़ने वाले हैं, ठीक है। ज्योग्राफी का, अ, नोट्स प्रिपेयर नहीं हो पाया, लेकिन पॉलिटी का नोट्स प्रिपेयर हो गया था, इसलिए आज जो है पॉलिटी हम लोग पढ़ने वाले हैं। इसकी भरपाई आगे कर दी जाएगी। और एक से हो सकता है एक सवाल हो आपके मन में कि सर आपका फेस क्यों नहीं दिख रहा है, तो सेशन मैं घर से ले रहा हूँ, जहाँ मेरा स्टूडियो था, जहाँ से, अ, मेरा पूरा सेटअप था, वहाँ से मैं, अ, क्लास नहीं ले रहा हूँ, मैं घर आ गया हूँ। इसलिए मैं, अ, अ, यहाँ से किसी भी तरह से, किसी भी प्रकार से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपकी क्लास जो है यह डिसकंटिन्यू ना हो। सेशन अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ लास्ट में कमेंट जरूर कर दीजिएगा कि सेशन आपको कैसा लगा। बहुत सारे बच्चे सेशन देखते हैं बट कमेंट नहीं करते, ना ही सब्सक्राइब कर रहे हैं, ना ही लाइक कर रहे हैं, ना ही शेयर कर रहे हैं। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरी कि कम से कम लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। यही मेरा मेहनताना होगा आपके द्वारा दिया गया। क्वेश्चन आंसर के सेशन पे चलते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन है हमारा, भारत का संविधान जो है कब अंगीकृत किया गया या फिर कब अपनाया गया? ऑप्शन है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 26 नवंबर 1950, 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास या फिर 26 जनवरी 1950। तो 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को भारत का जो संविधान है यह अंगीकृत कर लिया गया या अपना दिया, अपना लिया गया। और लागू कब हुआ? लागू कब हुआ? 26 जनवरी 1950 को। कब लागू हुआ? लागू जो हुआ 26 जनवरी 1950 को हुआ। तो ऑप्शन ए जो हो जाएगा हमारा राइट आंसर होगा। अगर पूछ ले भारत का संविधान कब लागू किया गया, तो भारत को संविधान को लागू किया गया या 26 जनवरी 1950 को। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का संविधान कब लागू किया गया या अमल में लाया गया, यानी कि सेम क्वेश्चन आ गया है, तो कब हो जाएगा? 26 जनवरी 1950 हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, भारतीय चुनाव आयोग का गठन कब हुआ? तो भारतीय चुनाव आयोग का गठन जो हुआ है यह यहाँ पे ऑप्शन ही नहीं दिया गया है। भारतीय चुनाव आयोग का जो गठन हुआ था यह 25 जनवरी 25 जनवरी 1950 ईस्वी को हुआ था। ठीक है, कब हुआ था? 25 जनवरी 1950। सारे ऑप्शन गलत हैं, सारे ऑप्शन जो है गलत है, यानी कि ऑप्शन नहीं दिया गया है। और इसीलिए प्रत्येक वर्ष 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को प्रत्येक वर्ष जो है मनाया जाता है। तो यह भी क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले चुनाव आयुक्त कौन बने? भारत जब जिस समय भारतीय चुनाव आयोग का गठन हुआ था उस समय भारत के जो चुनाव आयोग बने थे, चुनाव आयुक्त बने थे, यह सुकुमार सेन बने थे। आप लोग जानते हैं तो कमेंट करते रहिएगा। प्रेजेंट टाइम में, वर्तमान में भारत के चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार। वर्तमान में भारत के चुनाव आयुक्त, इलेक्शन कमिश्नर बोलते हैं अंग्रेजी में, चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार। अनूप चंद्र पांडे और अरुण गोयल जो है भारत के चुनाव आयोग में चुनाव आयुक्त के अलावा अतिरिक्त चुनाव आयुक्त भी होते हैं। तो यह दोनों कौन है? अतिरिक्त चुनाव आयुक्त। अतिरिक्त, एक तो होता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर, ठीक है, मुख्य चुनाव आयुक्त होता है, और एक होता है चुनाव आयुक्त। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त और भारत के चुनाव आयुक्त, चुनाव आयुक्त, ठीक, दो होते हैं चुनाव आयुक्त और एक होते हैं मुख्य चुनाव आयुक्त। जिस समय इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का गठन हुआ था उस समय तीन बोर्ड, तीन मेंबर का बोर्ड नहीं होता था, उस समय एक ही मेंबर होते थे, लेकिन बाद में जाकर के एक चुनाव मुख्य चुनाव आयुक्त होने लगे और दो अन्य चुनाव आयुक्त होने लगे मुख्य चुनाव आयुक्त की सहायता करने के लिए।
I hope clear हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में प्रथम आम चुनाव के वक्त मतदाताओं की साक्षरता दर थी, यानी कि कितनी थी? पंद्रह परसेंट, अठारह परसेंट, उन्नीस परसेंट या फिर सोलह परसेंट। तो जिस समय भारत में प्रथम आम चुनाव हुए थे उस समय मतदाताओं की जो साक्षरता दर थी यह पंद्रह परसेंट थी। कितनी थी? पंद्रह परसेंट थी। बत्तीस सौ विधायक को चुने, चुना जाना था। कितने विधायक को? बत्तीस सौ विधायक को चुना जाना था और चार सौ नवासी सांसदों को चुना जाना था। पहले जो होते थे चुनाव दोनों लोकसभा और राज्यसभा के चुनाव एक साथ ही हुआ करते थे, लेकिन बाद में जाकर अलग-अलग होने लग गए। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रथम आम चुनाव में लोकसभा की सीटों, लोकसभा की कितनी सीटों पर चुनाव हुए, या यूँ पूछ सकता है कि प्रथम आम चुनाव में लोकसभा की कितनी सीटें थी? तो कितनी सीटें थी? ऑप्शन ए हो जाएगा चार सौ नवासी सीटें। कितनी सीटें थी? चार सौ नवासी सीटें। अगला क्वेश्चन है, प्रथम आम चुनाव कब हुआ था? प्रथम आम चुनाव कब हुआ या प्रथम आम चुनाव कब हुए? उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ तिरपन या उन्नीस सौ चौवन? प्रथम आम चुनाव जो हुआ उन्नीस सौ बावन का था। चुनाव जो हुए थे यह अक्टूबर, यह अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से, अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से फरवरी, फरवरी उन्नीस सौ बावन के बीच हुआ। लेकिन अधिकतर जो चुनाव हुए ये उन्नीस सौ बावन के वर्ष के फरवरी महीने में और जनवरी महीने में हुए थे, इसलिए इससे उन्नीस सौ बावन का आम चुनाव कहा जाता है। तो अगर आपसे पूछ दे प्रथम आम चुनाव कब हुआ तो उन्नीस सौ बावन जो हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रथम आम चुनाव के परिणाम के बाद दूसरे नंबर पर कौन सी पार्टी रही थी? प्रथम आम चुनाव में कांग्रेस को तीन सौ चौंसठ सीटें आई थी, आईएनसी को, और जो दूसरी पार्टी रही थी communist party of India CPI रही थी, जिसको 16 सीटों पर जीत दर्ज प्राप्त हुई थी। कौन सी हो जाएगी? भारतीय communist party. Option number A जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रथम आम चुनाव के परिणाम के बाद कांग्रेस पार्टी को कुल कितनी सीटें प्राप्त हुई थी? तो जस्ट डिस्कस कर चुके हैं, तीन सौ चौसठ सीटें। अगर पूछ ले दूसरे नंबर की कौन सी पार्टी रही थी, सेकंड स्थान पर कौन सी पार्टी रही थी, तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया या भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, इसको कितनी सीटें मिली थी? तो 16 सीटें मिली थी, ठीक है। और पहले नंबर पे कौन सी पार्टी रही थी? तो पहले नंबर पर तीन सौ चौंसठ सीट जीतने के साथ इंडियन नेशनल कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस या फिर कभी-कभी कांग्रेस पार्टी भी कहते हैं, यह पहले स्थान पर रही थी। अगर साउंड थोड़ा सा इको हो तो एडजस्ट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सत्तावन के केरल विधानसभा चुनाव में किस पार्टी को बहुमत मिला था? उन्नीस का जो केरल विधानसभा चुनाव था, यह एक तरह से भारतीय राजनीति में एक मिसाल के तौर पर देखा जाता है, क्योंकि उस समय पहली बार भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को, दुनिया में पहली बार जो कम्युनिस्ट पार्टी थी यह लोकतांत्रिक तरीके से चुन करके आई थी और इसका उदाहरण उन्नीस सौ सत्तावन का केरल विधानसभा हमें देखने को मिलता है। उस समय केरल विधानसभा में 126 सीटें थी, जिसमें से 60 सीटें जो मिली थी यह कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया को मिली थी और 5 जो थे यह स्वतंत्र उम्मीदवार थे। ये कौन थे? स्वतंत्र उम्मीदवार थे। इन्होंने समर्थन दे दिया कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया को, निर्दलीय उम्मीदवार जिनको कहते हैं। टोटल पैंसठ हो गया और, अ, बनाने के लिए कितनी चाहिए थी? चौंसठ सीटों की आवश्यकता थी और हो कितना गया? पैंसठ। इसलिए भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी दुनिया में पहली बार लोकतांत्रिक तरीके से सरकार बनाने में सफल रही थी, जिसका उदाहरण मिलता है उन्नीस सौ सत्तावन का केरल विधानसभा चुनाव। अगर पूछ ले तो आंसर आपका हो, आपको आ जाना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, विश्व में अपनी तरह का पहला अवसर कब आया जब लोकतांत्रिक चुनाव के जरिए कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार बनी थी? जस्ट अभी डिस्कस हुआ है उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ सत्तावन में। अगला क्वेश्चन है, उससे पहले सेशन अच्छा लग रहा हो तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। देखिए इतना ज़्यादा एफर्ट लगता है, आप लोगों को पढ़ाने में मेहनत लगती है और मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि गलत आंसर ना दो। बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं कि सर ये नहीं होगा वो नहीं होगा। यहाँ जो है ना, मैं जो बताता हूँ खास करके, मैं दूसरे की बात नहीं कर सकता, जो मैं बताता हूँ वो पूरी तरह से ऑथेंटिक होता है। मैं पूरा रिसर्च करके पूरी अच्छे तरीके से समझ के तब आकर आपको समझाता हूँ, तब आकर आपको पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि कुछ भी मैं ला के आपको पढ़ा देता हूँ। उन्नीस सौ सत्तावन में केरल में बनी कम्युनिस्ट सरकार में मुख्यमंत्री कौन थे? ई एम एस नंबूदरीपाद या बी रामकृष्णन राव या फिर के एम मुंशी या इनमें से कोई नहीं। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा ए, ई एम एस नंबूदरीपाद। यह बने थे केरल के मुख्यमंत्री, पहला कम्युनिस्ट मुख्यमंत्री भी कह सकते हैं इनको भारत में। संविधान प्रदत्त यानी संविधान में जो दी गई है आपातकालीन शक्तियों का दुरुपयोग पहली बार कब हुआ था? तो केरल में जो कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार बनी थी, शायद यह कांग्रेस को रास नहीं आया और इसी वजह से संविधान में जो आपातकालीन शक्तियों का जिक्र हुआ था उस शक्तियों का प्रयोग करके उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में केरल में कम्युनिस्ट सरकार को बर्खास्त कर दिया गया था। उस समय आपको कमेंट करना है, उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? उन्नीस सौ उनसठ में भारत के राष्ट्रपति कौन थे? ठीक है, कमेंट कीजिए उन्नीस सौ उनसठ में भारत के राष्ट्रपति कौन थे, कमेंट करिए तो। और साथ ही साथ ये जो आपातकालीन शक्तियां दी गई है, इसका यह जो है अनुच्छेद, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत ऐसा किया गया था। राष्ट्रपति शासन का, राष्ट्रपति शासन का जो जिक्र किया गया था, राष्ट्रपति ने अपना शक्ति का उपयोग किया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है? तो अभी जस्ट डिस्कस कर चुके हैं हम लोग, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। कौन सा अनुच्छेद हो जाएगा? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन।
अनुच्छेद तीन सौ बावन क्या है? राष्ट्रीय आपातकाल, राष्ट्रीय आपातकाल। अनुच्छेद 360 क्या है? वित्तीय आपातकाल, वित्तीय आपातकाल। तो ये ध्यान रखिएगा, एग्जाम में कई बार जो है पूछा जाता है। अगले क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, 1947 में बनी अंतरिम सरकार में एकमात्र महिला मंत्री कौन थी? 1947 में जो अंतरिम सरकार बनी थी उसमें एकमात्र महिला मंत्री थी राजकुमारी अमृत कौर। और कौन सा मंत्रालय था इनके पास? स्वास्थ्य मंत्रालय, स्वास्थ्य मंत्री, ये कौन थी? स्वास्थ्य मंत्री थी। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ? तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन 1934 ईस्वी में कांग्रेस के भीतर ही कुछ युवाओं के ग्रुप ने किया था, कुछ युवाओं के ग्रुप ने मिलकर के किया था। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ? भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन जो हुआ 1924 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 1924 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे, यानी कि गठन किन्होंने किया था? तो एम एन रॉय का नाम याद आ, आता है इसमें। किनका नाम आता है? एम एन रॉय का नाम याद आता, आता है इसमें। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जनसंघ की स्थापना श्यामा प्रसाद मुखर्जी के द्वारा, यहाँ नाम दिया गया है कि भारतीय जनसंघ की स्थापना किसने की? श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने। तो इनके द्वारा भारतीय जनसंघ की स्थापना कब की गई? ईस्वी पूछ रहा है, 1950, इक्यावन, बावन और उन्नीस सौ उनचास। इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यावन। याद रखिएगा उन्नीस सौ इक्यावन में श्यामा प्रसाद मुखर्जी के द्वारा भारतीय जनसंघ की स्थापना की गई थी। कभी-कभी सिंपल में जनसंघ भी लिख देता है। अगला क्वेश्चन है, कौन समग्र मानवतावाद सिद्धांत के प्रणेता थे? यह जो है आपको मिल जाएगा, जो टिकर मिलता है आपके बुक में, पीला कलर का जो रहता है, जिसमें किसी महापुरुष का नाम रहता है, फिर उनके बारे में जानकारी रहती है, उसी में मिलेगा आपको। यह थे दीनदयाल उपाध्याय। कौन थे यह? दीनदयाल उपाध्याय। अगला क्वेश्चन है, भारत में इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो भारत में इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना बी आर अंबेडकर ने किया था। अगर आपको याद है ये सारी चीजें तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करते रहिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस पार्टी ने एक देश एक संस्कृति और एक राष्ट्र के विचार पर जोर दिया था? कौन था वह? जनता पार्टी थी या भारतीय जनता पार्टी थी, भारतीय जनसंघ था या इनमें से कोई नहीं? तो ऑप्शन सी हो जाएगा भारतीय जनसंघ। और ये सारी सारे क्वेश्चन जो है ना आपके बुक में ही है, बुक से बाहर नहीं है। अगला क्वेश्चन है, दूसरे आम चुनाव में किस आ, किस राज्य में कांग्रेस पार्टी को पराजित होना पड़ा तथा वहां साम्यवादियों की सरकार बनी? कहां पे बनी थी साम्यवादियों की सरकार? भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार जो साम्यवादी विचारधारा को फॉलो करती है, कहाँ पे बनी थी? केरल में। और ये भी हिंट दे रखा है यहाँ पे कि दूसरा आम चुनाव था, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। और कब बना था? उन्नीस सौ के लोकसभा विधानसभा चुनाव में। और दो वर्ष बाद ही क्या लगा दिया गया, वहां पे राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस में केरल में किस पार्टी की अगुवाई में एक गठबंधन की सरकार बनी थी? कांग्रेस पार्टी की अगुवाई में या जनसंघ की अगुवाई में या फिर भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की अगुवाई में? भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की सी हो जाएगा। गठबंधन की सरकार इसलिए क्योंकि 126 में से चौसठ सीटें चाहिए थी अपनी सरकार बनाने के लिए, लेकिन भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को 60 सीटें आई थी और पांच निर्दलीय विधायक जिनको कहते हैं स्वतंत्र उम्मीदवार, इन्होंने समर्थन दिया था। सीट की संख्या पैंसठ हो गई, इसलिए यह सरकार बनाने में सफल हुए थे। अगला क्वेश्चन है, अठारह में किस राजनीतिक दल की स्थापना हुई थी? पहले वाले चैप्टर में भी बता चुके हैं, 2014 और 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। अठारह में किसकी किस दल की स्थापना हुई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। ऑप्शन ए हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। इसके बारे में मैंने आपको बताया है, बॉम्बे में हुई थी, ठीक है, बॉम्बे में हुई थी, गोकुल दास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में हुई थी। ये सब मैंने आपको बताया है। अठारह में हुई थी। किन्होंने स्थापना की थी? अंग्रेज अधिकारी ए ओ ह्यूम ने किया था। अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी इसके प्रथम अध्यक्ष थे। प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट। प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? सरोजनी नायडू। और स्वतंत्रता के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? तो वह इंदिरा गांधी बनी थी, इंदिरा गांधी। तो I hope आपको सारी जानकारी अच्छे से पता होगी, क्योंकि इससे पहले वाले चैप्टर में भी हम लोग ये सारी चीजें डिस्कस कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, उससे पहले सेशन अच्छा लगे, देखिए मेरा काम है कहना, ठीक है, आपको इरिटेशन नहीं हो इसके लिए आ, मैं थोड़ा सा क्षमा चाहूँगा कि देखिए इतना जो है फ्री में कंटेंट मिल रहा है तो कम से कम मैं आपसे इतनी अपेक्षा तो रख ही सकता हूँ कि आप कम से कम लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सारे स्टूडेंट है, सारे स्टूडेंट से मैं कह रहा हूँ, किसी पार्टिकुलर स्टूडेंट से स्टूडेंट से नहीं कह रहा हूँ, लेकिन सारे स्टूडेंट से कह रहा हूँ। स्वतंत्र पार्टी कब अस्तित्व में आई थी? तो स्वतंत्र पार्टी की स्थापना जो हुई थी उन्नीस सौ उनसठ में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ उनसठ में। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ बावन के चुनाव में भारतीय जनसंघ को कितनी सीटें मिली थी? यानी कि उन्नीस सौ बावन में पहला आम चुनाव हुआ था तो भारतीय जनसंघ को तीन सीटें मिली थी और पांच सीटें मिली थी। कब मिली थी? उन्नीस सौ सत्तावन में। पांच सीटें मिली थी उन्नीस सौ सत्तावन में। आपकी जगह उन्नीस सौ सत्तावन में जो मिली थी, उन्नीस सौ सत्तावन में यह चार सीटें मिली थी। कितनी मिली थी? चार सीटें मिली थी उन्नीस सौ सत्तावन, यानी कि एक सीटों का इजाफा हुआ था। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नेतृत्व में किस दल का जन्म हुआ था? तो अब तक आपको पता चल गया होगा, आपको याद भी हो गया होगा, भारतीय जनसंघ की स्थापना डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने की थी। कब की थी? उन्नीस सौ इक्यावन में की थी। उन्नीस सौ बावन के पहले आम चुनाव में इसको तीन, इस पार्टी को तीन सीटें मिली थी और उन्नीस सौ सत्तावन के दूसरे आम चुनाव में इस पार्टी को चार सीटें मिली थी। ठीक है, तीन सीट में लिख दूं यहाँ पे, और चार सीट लिख दूँ यहाँ पे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस के युवा तुर्कों में किसे जाना जाता है, किन्हें जाना जाता है? तो चंद्रशेखर को जाना जाता है। किन्हें जाना जाता है? चंद्रशेखर को। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में कम्युनिस्ट पार्टी को सत्ता में आने का सर्वप्रथम अवसर कब मिला? उन्नीस सौ बावन के पहले आम चुनाव में, उन्नीस सौ सत्तावन के दूसरे आम चुनाव में, उन्नीस सौ बासठ के तीसरे आम चुनाव में या फिर उन्नीस सौ चौसठ के चौथे आम चुनाव में? तो उन्नीस सौ सत्तावन के दूसरे आम चुनाव में, कहाँ पे? केरल में, केरला में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम आम चुनाव में निम्नलिखित में से किस प्रांत में कांग्रेस को पूर्ण बहुमत प्राप्त नहीं हुआ था? उड़ीसा, बिहार, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। तो हिंदी भाषी लगभग सभी राज्यों में हुए थे, उड़ीसा में नहीं हुआ था। यहाँ पूछ रहा है नहीं हुआ था तो ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में द्वितीय आम चुनाव कब हुआ? 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है, भारत में दूसरा आम चुनाव जो हुआ था यह उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था। पहला आम चुनाव फर्स्ट, फर्स्ट जो हुआ था यह उन्नीस सौ बावन में हुआ था, दूसरा उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ बासठ में यह तीसरा आम चुनाव हुआ था और उन्नीस सौ सड़सठ में चौथा आम चुनाव हुआ था, ठीक है, उन्नीस सौ सड़सठ में चौथा आम चुनाव हुआ था। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है, भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे अब्दुल कलाम आजाद। बी आर अंबेडकर किस मंत्री, कौन सा मंत्रालय मिला था इनको? कानून मंत्री थे, यह कानून मंत्री थे। राजकुमारी अमृत कौर यह स्वास्थ्य मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री और उस कैबिनेट में एकमात्र महिला मं-, महिला मंत्री भी थी। सरदार पटेल गृह मंत्री, सरदार पटेल गृह मंत्री। और एक बचता है पीएम कौन थे, प्राइम मिनिस्टर कौन थे? नेहरू जी, जवाहरलाल नेहरू। तो चार पाँच लोगों का नाम जो है प्रथम कैबिनेट से जरूर ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन तक भारत में किस राजनीतिक दल का प्रभुत्व रहा था? तो वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का रहा था। किसका रहा था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का। अगला क्वेश्चन है, भा-, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस प्रकार का समाजवाद अपनाया? 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है, मार्क्स का वैज्ञानिक समाजवाद या फिर ब्रिटेन का लोकतांत्रिक समाजवाद, गांधी का सर्वोदय या फिर लेनिन का साम्यवाद। तो उन्होंने अपनाया था ब्रिटेन का लोकतांत्रिक समाजवाद। ऑप्शन नंबर बी जो हो जाएगा हमारा राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत राजनीतिक दलों को किस संवैधानिक संस्था द्वारा चुनाव चिन्ह आवंटित किए जाते हैं? राजनीतिक दल को कौन सा दल मान्यता प्राप्त करता है, कौन सा दल चुनाव चिन्ह आवंटित करता है? क्या वो चुनाव आयोग है, क्या वो नीति आयोग है, क्या वो योजना आयोग है, क्या वो संसद है? अगर आप क्वेश्चन को ठीक से पढ़ेंगे तो क्वेश्चन में ही आंसर है। क्या पूछ रहा है यहाँ पे? चुनाव चिन्ह के बारे में पूछ रहा है, तो कौन देगा? चुनाव आयोग देगा। ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा राइट आंसर। स्थापना कब हुई थी? 25 जनवरी 1950 को। इसलिए 25 जनवरी को प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। पहले जो चुनाव आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन। ठीक है, कौन थे? सुकुमार सेन थे, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो सरदार पटेल। कौन थे? सरदार पटेल। 2012 ये होगा 12, 19 और 20 में पूछा गया क्वेश्चन है। बी आर अंबेडकर कानून मंत्री थे। अगला क्वेश्चन है, किस समिति की अनुशंसा पर भारत में प्रथम बार पंचायती राज संस्थाओं का गठन किया गया? 18 और 20 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर। किनकी सिफारिश पर? बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संघीय व्यवस्था की विशेषता जो है यह नहीं है? क्या पूछ रहा है? नहीं है। 2018 और 20 में पूछा गया क्वेश्चन है। आपको पीडीएफ भी तो देना रहता है मुझे। दोहरी नागरिकता, शक्तियों का विभाजन है राज्यों और केंद्रों के बीच, स्वतंत्र न्यायिक व्यवस्था है ही, न्यायपालिका की स्वतंत्रता है, संविधान की सर्वोच्चता है, संविधान से ऊपर कोई नहीं है। तो यहाँ पूछ रहा है नहीं है, तो नहीं के अकॉर्डिंग जो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद निर्वाचन के लिए प्रावधान करता है? यानी कि उस अनुच्छेद में कहा गया है कि भारत में एक चुनाव आयुक्त होगा और वही भारत में जितने सारे चुनाव होंगे उसका संचालन वगैरह वही करेगा, जो भी काम होते हैं वही करेगा। मतदाता सूची को बनाना, सूची को फिर से ठीक करना, कौन कौन से लोग इसमें निर्वाचन करेंगे, निर्वाचन नियमावली तैयार करना, सभी कुछ वो चुनाव आयोग ही करेगा। तो अनुच्छेद 324 हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? अनुच्छेद 324। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा में प्रतिनिधित्व होता है 2018 और 20 में पूछा गया क्वेश्चन है, केंद्र का, राज्य का, केंद्र और राज्य दोनों का, इनमें से कोई नहीं। तो किसका हो जाएगा? राज्यसभा में जो प्रतिनिधित्व होता है यह राज्य का होता है। किसका हो जाएगा? राज्य का। ऑप्शन नंबर बी होगा बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संघीय व्यवस्था में किसे अधिक शक्तियाँ प्राप्त है? अठारह और बीस में पूछा गया क्वेश्चन है, केंद्र को प्राप्त है, जिला को प्राप्त है, राज्य को प्राप्त है, इनमें से कोई नहीं। किसको प्राप्त है? केंद्र को प्राप्त है। सबसे ज्यादा शक्ति जो प्राप्त है ना वह केंद्र को है। तो ऑप्शन ए जो हो जाएगा हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो ये सारे क्वेश्चन आंसर जो है, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन आंसर थे। I hope आपको सारे क्वेश्चन आंसर अच्छे लगे होंगे और बहुत अच्छा लगा होगा सेशन। सेशन अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए और अब कमेंट कर दीजिए कमेंट बॉक्स में कि सेशन आपको कैसा लगा। मिलते हैं फिर अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Thank you.